नए क्रिशी कानूनों को लेकर अनदाताओं का आंदोलन 25 दिन भी जारी है लेकिन सरकार अपने रुख पर कायम है लेकिन अनदाताओं के इस आंदोलन का असर हर्याणा सरकार पर पूरी तरह से दिख रहा है और इसी मुद्दे पर शनिवार को हर्याणा के मुखे मंतरी मनु अंदोलन लगातार जारी है दिल्ली की ठिटुरन भरी सरदी में अनदाता अपनी मांग को लेकर अड़े हुए हैं और उनकी मांग को लेकर विपक्ष भी सरकार को खेरने का मौका नहीं छोड़ रहा है लेकिन इस पूरे अंदोलन का असर हरियाना सरकार पर साफ दिख रहा है जहां सहीयोगी पार्टी इस मुद्दे पर हल ना निकलने को लेकर सरकार से अलग होने की बात कह रही है जिसकी वज़ा से हरियाना के सियम मनुहरलाल खटर के माथे पर चिंता की शिकन साफ नजर आ रही है और इसी के मद्धे नजर शनिवार को हरियाना के मुख्य मंतरी मनुहरलाल खटर ने केंद्रिय क्रिशी मंतरी नरेंद्र सिंग तोमर से मुलाकात की दोनों नेताओं ने क्रिशी कानूनों पर चर्चा की जिसके बाद मनुहरलाल खटर ने कहा कि मेरा मानना है कि अगले दो-तीन दिन में सरकार और अन्यदाताओं में बात हो सकती है अन्यदाताओं के विरोध का समाधान चर्चा के माध्यम से निकलना चाहिए खटर ने कहा कि यदी अनिदाता हा या नहीं में उत्तर की मांग के बिना आगे आते हैं तो सरकार बाचीत के लिए तयार है वहीं दूसरी और एक अन्यनेता बलबीर सिंग ने कहा कि अनिदाता तब तक अपना विरोध प्रदर्शन समाप्त नहीं करेंगे जब तक उनकी मांगे पूरी नहीं हो जाती उन्होंने कहा हम एक लंबी लड़ाई के लिए तयार हैं हम अपने अधिकारों के लिए यहां हैं हम अधालत के आदेश के बाद अपना रुखते करने की प्रकृया में हैं अब इसके बाद सरकार अनिदाताओं के आगे जुकेगी या नहीं ये तो आने वाला समय ही बताएग लेकिन इन सबसे हर्याना सरकार में हलचल लगातार बढ़ती जा रही है दीबी लाइप की रिपोर्ट